हेलो फ्रेंड्स जानी स्टूडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है उम्मीद करती हूँ कि आप सभी स्वस्त होंगे दोस्तों यदि आप मेरे चनल से जूला चाहते हैं तो नीचे दिए रेट कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना बिल्कुल नभूल है तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो में हम एक ऐसे टापिक पर बात करते हैं जो कि भारत में बहुत ही तेजी से फैल रहा है और बहुत सारे ऐसे लोग रहते हैं जो इस चीज को अपना तो लेते हैं लेकिन उन्हें इसके रिजल्ट्स नहीं मालुम होते हैं कि ये किस तर ये दोस्तों ये सारी जो चीजे हैं वह इंटरनेट की बजह से ही संभव हो पाई हैं और आज के समय पर ये कंडिशन हो गई है कि जो भारत है वह दसवे स्थान से तीसरे स्थान पर पहुंच गया है सबसे ज़्यादा पॉर्ण वीडियो देखने वाले देशों में से लेक तो फिर यह आपके लिए जान लेवा भी हो सकता है मैं आज आपको इस वीडियो में यही इफेक्ट्स बताने वाली हूं कि इसके आपको कौन-कौन से दुस परिणाम देखने को भी मिल सकते हैं दूस्तों एक रिसर्च में पाया गया है कि जो व्यक्ति जादा पॉर्ण द होसता है और यह उसके लिए जान लेवा भी हो सकता है दोस्तों एक्स फिलने देखने वाला ब्यक्ति अपनी निजी जिन्दगी में भी उसी तरह से सेक्स करना चाहता है जैसा कि वो एक्स वीडियो में देखता है पर अक्सर ऐसा हो नहीं पाता है क्योंकि फिल्मों को जान बुच कर चादा भड़काओ और आकरसक बनाया जाता है और उस जैसा करना आपके बस की बात नहीं होती है जिसकी वजह से आपके जीवन पर बहुत ही प्रभाव पड़ता है इसके अलावा दोस्तों यह आपके बेवाहिक जीवन पर भी काफी एफेक्ट करता है लगातार एक्स वीडियोज देखने के कारण व्यक्ति अपने पार्टनर से वैसी ही उमेदे रखता है जैसा की वह एक्स वीडियोज में दिखाया जाता है पर इसे हर बार हकीकत में उतारना नामुंकिन होता है इसका नुकसान यह होता है कि व्यक्ति को अपने पार्टनर के प्रती अलगाओ पैदा होने लगता है वहीं दोस्तो एक्स वीडियो देखने से सेक्स को लेकर विक्रत नजरिया बनता है जो कि समाज में रेप जैसी घटनाओ में बगोतरी के लिए बहुत ही ज़्यादा जिम्मेदार होता है तो दोस्तो ये आपके दिमाग को बहुत एपक्ट तो सकती है जी हाँ दोस्तो जीलिदी आप हट से ज़्यादर एक्स वीडियो क्यों से भी जार जाता है तो दोस्तो ये जो हार्मोन होता है वह पुरसों और महिलाओं दोनों को एक बंधन में बांधने का काम करता है पर अगर सेक्स को पॉर्ण फिल्मों की तरह किया जाए तो यह काम नहीं करता है जिसका असर आपके रिस्तों पर भी बुरे तरीके से पढ़ता है वही दोस्तों कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कि उत्तेजित होने के लिए पॉर्ण का सहारा और दीरे दीरे चल कर उनकी आदत हो जाती है और इसका नुकसान यह होता है कि जब आप इस तरह की करनिशन में होते हैं तो फिर व्यक्ति प्राकृतिक तोर पर उत्तेजित होने में नाकाम होने लगता है और इसके परिड़ाम आपको आगे चल कर काफी बुरे देखने को म दोस्तों इस तरह की जो वीडियोज होते हैं वह अवयद्शम्वंदों के लिए भी काफी रहा हो रहा है और इस वजह से रिस्तों में विस्वास होना भी काफी मुस्किल हो सकता है तो दोस्तों यह थी छोटी सी जानकारी उम्मीद करते हूं आपको पसंद आई होगी यदि है जानकारी आपको पसंद आई है तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और वैल आइकन को भी दवाएए ताकि इस तरह के वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास तक पहुँच सके